Hello my dear students, welcome to our YouTube channel. मेरा नाम है Mayuri Bhagwani और आज की डेट है 2 august और 2 august के editorial analysis में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस कर रहे हैं The Hindu के कुछ एडिटोरियल्स को। इंडियन एक्सप्रेस में इतने इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स मुझे लगे नहीं, रिपीटेटेड टॉपिक्स पे थे, इसीलिए आज The Hindu के ही एडिटोरियल हम डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़े उससे पहले बता दूं कि आपके लिए एक मेंस का क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ इस वीडियो के एंड में, उसको आप ज़रूर अपना आंसर उसके लिए लिखिएगा और मुझे telegram ग्रुप पे भेजिएगा। Telegram ग्रुप कौन सा है ये भी मैं आपको बता दूंगी, ओके। तो telegram ग्रुप पे भेजना है। और देखो, मैं सभी के आंसर्स पे फीडबैक नहीं दे सकती, कई सारे आंसर्स हमारे पास आते हैं। मैं कुछ लोगों के हर रोज़ कुछ अलग-अलग लोगों के, अ, जो हमारे टेल-, अ, telegram पे जो आंसर्स आएंगे उन पे रिव्यू दूंगी। हालांकि देखती मैं सब, सभी के आंसर्स हूँ, सभी के आंसर्स एनालाइज ज़रूर करती हूँ और उनमें से बेस्ट आंसर भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन एक एक आंसर पे फीडबैक देना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। इसीलिए आप लोग एक दूसरे का पीयर रिव्यू किया करो। जो लोग भी कंसिस्टेंटली एक दूसरे के आंसर्स को पीयर रिव्यू करेंगे उन्हीं के आंसर्स को मैं रिव्यू करूंगी, ओके। आगे बात करते हैं। देखो, आप लोग मुझसे इन सभी मीडियम्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। एक तो ये telegram चैनल है, दूसरा है ये वाला Telegram channel UPSC Mayuri Bhagwani UPSC। इस पे आप अपनी आंसर राइटिंग के प्रैक्टिस के लिए इसको ज्वाइन कर सकते हो। जो भी आपके आंसर राइटिंग करो आप उसको इन ग्रुप, इस ग्रुप पे भेजो, सो that peer review हो सके, मैं इसको रिव्यू कर पाऊँ और बता पाऊँ कि क्या आपका आंसर बेस्ट आंसर है या नहीं है। और इसके अलावा मेल, Twitter और इंस्टाग्राम के थ्रू भी आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। Then analyze the importance of INSTC for India's geopolitics and geoeconomics. कल का ये क्वेश्चन था international north south transport corridor के बारे में, जियोपॉलिटिकल और जियो इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस आपको बतानी थी। तो देखो, दो लोगों के आंसर्स मुझे बेस्ट लगे, एक तो है शांतनु त्रिपाठी और दूसरे हैं सानिया मुलानी, ओके। तो यहाँ पे इन दोनों के आंसर्स मैंने क्यों नहीं दिखाए, क्योंकि इसमें भी मुझे कुछ इश्यूज लगे। जितने आंसर्स मेरे पास आए उनमें से बेस्ट आंसर्स ये हैं, लेकिन ये भी एकदम मॉडल आंसर मैं नहीं कहूँगी। क्यों? क्योंकि देखो, शांतनु की जो कॉपी थी इन्होंने स्ट्रक्चरिंग बहुत बढ़िया करी, दोनों ने ही स्ट्रक्चरिंग बहुत ही बढ़िया करी है, सानिया और शांतनु ने। लेकिन शांतनु के जो आंसर है इसमें डायमेंशन आपको कम मिलेंगे, ठीक है, डायमेंशन ऐड करना ज़रूरी था। उसके बाद सानिया की जो कॉपी थी, सानिया के आंसर में मैंने देखा इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन और बेटर हो सकते थे और डायमेंशंस की इसमें भी कमी थी, ओके। तो यहाँ पे Shantanu and Sania, you both work over your, uh, weaknesses. और इसके अलावा मैंने और भी कॉपीज देखी, एक कॉपी थी याचिका की जिसमें उन्होंने वर्ड लिमिट को हाईली ब्रीच किया हुआ था, ओके। तो किसी ने या तो वर्ड लिमिट ब्रीच करी है या तो किसी ने गलत चीज़ को ज़्यादा वेटेज दिया है, जो डिमांड है क्वेश्चन की वो एड्रेस नहीं की है। किसी किसी ने क्या किया है कि एक ही हेडिंग दी है इंपॉर्टेंस ऑफ INSTC और उसके अंदर बहुत सारे पॉइंट्स लिख दिए। तो देखो, आपको जब यहाँ पे क्लियरली पूछा है जियोपॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स में बताना है तो दोनों को अलग-अलग हेडिंग्स के अंदर लिखना चाहिए, उसी से आपकी विजिबिलिटी ज़्यादा होगी आंसर की।
और दूसरी चीज़, विजिबिलिटी के साथ आपके आंसर ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव लगता है, ज़्यादा मार्क्स ग्रैब कर पाएगा। ओके, तो आगे बात करते हैं आज के क्वेश्चन की, आज का editorial की। तो देखो, language as a barrier, language as a barrier ये editorial The Hindu में आपको देखने को मिलेगा। इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि हमारे होम मिनिस्टर जो हैं अमित शाह जी, उन्होंने ये बोला कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 की, उसमें ये लिखा है कि हम हायर एजुकेशन में भी इंडियन लैंग्वेजेस को बढ़ावा दें। अभी क्या होता है, मोस्टली हमारा हायर एजुकेशन इंग्लिश में ही होता है, हम इसमें इंडियन लैंग्वेजेस को बढ़ावा दें, ये new education national education policy में बोला गया है। और हमारे होम मिनिस्टर ने भी इसके लिए एक आगे कॉल लिया, इन्होंने इंजीनियरिंग, लॉ और मेडिसिन सभी में इंडियन लैंग्वेजेस को अलाउ किया है for the higher education. Okay, तो इसी के पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स इस पूरे editorial में डिस्कस किए गए हैं। पॉजिटिव्स तो ये है कि देखो, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से अलाइंड है ये पूरी स्टेप, और इससे क्या होगा कि हायर एजुकेशन ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेसिबल होगा, लोग ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई लिखाई में फोकस करेंगे। क्यों? क्योंकि उनके मदर टंग में होगा। आप देखोगे 95% बच्चे जो हैं अपनी प्राइमरी एजुकेशन मदर टंग में करते हैं, ठीक है, और ये मदर टंग में सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन होती है, उसके बाद हायर एजुकेशन के लिए उनको इंग्लिश सीखनी पड़ती है, हिंदी सीखनी पड़ती है। लेकिन अब क्या होगा, मदर टंग में ही आप यहाँ पे इंडियन लैंग्वेज में ही आप हायर एजुकेशन कर पाओगे, तो ज़्यादा एक्सेसिबल और ज़्यादा बेटर बनेगा इंडियन स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे एजुकेशन को एक्सेस कर पाना। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे कुछ सब्सटैंसिव मेजर्स भी लिए गए हैं, जैसे इंजीनियरिंग कोर्सेज को भी इंडियन लैंग्वेजेस में लाया जा रहा है। अभी आप देखोगे कि यहाँ पे ए आई सी टी ई जो है, इसने ये बोला कि यहाँ पे 19 इंजीनियरिंग कॉलेजेस जो हैं वो 6 इंडियन लैंग्वेजेस में चलाए जाएंगे। ये कुल मिला के 10 स्टेट्स में फैले हुए हैं। ओके, अच्छा, इसके साथ यहाँ पे याद रखना कि 11 इंडियन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेशन हो पाएगा, ऑटोमेटिक ट्रांसलेशन हो पाएगा with the help of this A I tool, जो कि यहाँ पे ए आई सी टी ई ने ही डेवलप किया है। इसके अलावा स्वयं पोर्टल लेके आए हैं। स्वयं पोर्टल क्या है, एक ओपन ऑनलाइन कोर्स प्लेटफॉर्म है जिसपे अलग अलग लैंग्वेजेस में आपको मेन पॉपुलर कोर्सेज आपको मिल पाएंगे स्वयं प्लेटफॉर्म पे। इससे क्या होगा कि यहाँ पे रिजल्ट्स आ पाएंगे और यहाँ पे बेसिकली स्टूडेंट्स जो है ना उन तक एजुकेशन सच में पहुंच पाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या इसका आउटपुट हमको सच में देखने को मिलेगा, तो ऑथर बोलते हैं कि देखो ऐसा ज़रूरी नहीं। इंजीनियरिंग कॉलेज है एक तमिलनाडु में, यहाँ पे एक यहाँ पे स्टार्ट हुआ कि मदर टंग में इंजीनियरिंग कराई जाएगी, लेकिन इससे कोई ज़्यादा आउटपुट निकल के आया नहीं, ठीक है, ज़्यादा रिजल्ट्स निकल के नहीं आए। दूसरी चीज़ ये कि लॉ की बात करते हो आप कि लॉ हम यहाँ पे इंडियन लैंग्वेज में कराएंगे, तो भैया पहले आप ये तो बताओ कि अगर कोई बंदा लॉ इंडियन लैंग्वेज में पढ़ भी ले तो क्या मतलब आगे जाके वो लॉयर बनेगा, उसको जाना तो कोर्ट में ही है, तो कोर्ट में आपकी मदर टंग चलती है क्या? कोर्ट में तो बहुत सारे कोर्ट में तो हिंदी भी नहीं चलती, सिर्फ इंग्लिश चलती है। सुप्रीम कोर्ट में तो सिर्फ इंग्लिश चलती है। तो आप इनका क्या करोगे? अगर आप कोर्ट्स में जहाँ पे जाके उनको प्रैक्टिस करना है उधर ही इंग्लिश चलती है सिर्फ, तो आप ये इंडियन लैंग्वेजेस में लॉ पढ़ा के कर भी क्या लोगे? कोर्ट प्रोसीडिंग्स तो उनको इंग्लिश में ही करनी है ना।
तो आगे देखो यहाँ पे बेसिकली ये बोला गया है कि हम बात ज़रूर कर रहे हैं कि एजुकेशनल मटेरियल हम यहाँ पे मदर टंग में लेके आए, इंडियन लैंग्वेजेस में लेकर आए, लेकिन क्या इसकी मेथडोलॉजी सही है? मेथडोलॉजी हम यहाँ पे ये ज़रूर देख रहे हैं कि हम यहाँ पे एजुकेशन को इंडियन लैंग्वेज में कर दें, लेकिन जहाँ एजुकेशन को अप्लाई करना है, जहाँ पे एम्प्लॉयमेंट मिलेगी उस एजुकेशन के लिए, के थ्रू, वहाँ पे क्या चेंज हो रहा है, वहाँ पे क्या मदर टंग में इस एजुकेशन से काम आप निकाल पाओगे? लॉ का जैसे केस लिया तो क्या आप कोर्ट में जाके अपने मदर टंग गुजराती पंजाबी में बात कर सकते हो? नहीं कर सकते ना। तो फिर क्या मतलब इस चीज़ का? तो पहले तो पॉलिसी मेकर्स और एजुकेशनिस्ट को साथ में बैठना चाहिए और फिर ये डिसाइड करना चाहिए कि क्या करना है। ऐसा नहीं कि पॉलिटिकल प्रेशर में आके किसी एक कम्युनिटी को खुश करने के लिए आपने उसकी लैंग्वेज का कॉलेज खोल दिया। मतलब क्या है उस कॉलेज को खोलने का, उस एजुकेशन का मतलब क्या जिसको आप अप्लाई ना कर सको। ओके, तो यहाँ पे इंग्लिश का यूज़ जो है जहाँ जहाँ पे ज़रूरी है वहाँ वहाँ रिटेन करना चाहिए। हम ये बोल देते हैं कि इंग्लिश तो फॉरेन लैंग्वेज है, लेकिन भैया दुनिया इंग्लिश पे चल रही है, तो हम प्रैक्टिकल बेसिस पे देखें तो इंग्लिश को हर जगह से बाहर नहीं निकाल सकते। दूसरी चीज़ ये कि अगर आप इंग्लिश को हटा भी दो, चलो मदर टंग में निकाल भी लो सारे कोर्सेज, तो एम्प्लॉयबिलिटी का क्या? क्या कोई मान लो मैं इंग्लिश जो मैं जो हूँ, मैं अगर इंजीनियरिंग करती हूँ, मैं कोई और ही भाषा में, ठीक है, मैं मान लो मैं सिंधी में यहाँ पे इंजीनियरिंग कंप्लीट करती हूँ, सिंधी लैंग्वेज के थ्रू मैंने इंजीनियरिंग कंप्लीट करी, अब क्या मैं कोई एमएनसी में सिंधी में जाके इंटरव्यू दे पाऊंगी? सामने वाला भी तो होना चाहिए सिंधी पर्सन, उसको भी तो आना चाहिए सिंधी लैंग्वेज, ठीक है। तो एम्प्लॉयबिलिटी का भी तो इशू है, एम्प्लॉयबिलिटी के लिए तो आपको हिंदी इंग्लिश बेसिक लैंग्वेजेस आनी चाहिए, साउथ के केस में वहाँ की लैंग्वेजेस आनी चाहिए। ओके, तो गवर्नमेंट जो है उसको अगर सीरियसली ये चीज़ को लेकर कुछ करना ही है तो सबसे पहले शुरुआत इससे होनी चाहिए कि इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस कैलकुलेट किए जाएँ और उसके बाद पॉलिसी डिसीजन वैसे किए जाएं कि आगे जाके एम्प्लॉयबिलिटी में कोई इशू ना आए, तब जाके एजुकेशन को मदर टंग में लाने का कोई मतलब बनता है। ओके, ये है पूरा आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल है using a rupee route to get a dominating dollar. तो बेसिकली इस आर्टिकल में क्या बताया गया है, आसान भाषा में समझाती हूँ। इसमें बताया गया है कि अभी देखो डॉलर बड़ा इतरा रहा है क्योंकि डॉलर की वैल्यू अभी बहुत ज़्यादा चल रही है और रुपी जो है बेचारा ऐसे गिरता जा रहा है, डिप्रिशिएट होता जा रहा है। तो अब हम क्या करें, हमने डिसाइड किया कि हाँ हमको नहीं चाहिए, हमको डॉलर में ट्रेड ही नहीं करना, हम तो रुपी में ही करेंगे। अब रुपी में ट्रेड करने के लिए हमने कई सारे अरेंजमेंट्स बनाए। अब इस अरेंजमेंट को मैं कई बार डिस्कस कर चुकी हूँ। ये अरेंजमेंट कौन से हैं, वोस्ट्रो अकाउंट के, ठीक है। वोस्ट्रो अकाउंट हमने यहाँ पे एक स्पेशल अरेंजमेंट किया, आरबीआई ने भी अलाउ किया कि इंडिया जो है रशिया और बाकी कंट्रीज के साथ यहाँ पे रूबल और रुपी में रूबल और रुपी में ट्रेडिंग हो सकती है। मतलब उनकी करेंसी हमारी करेंसी आपस में इसी में ट्रेडिंग कर लेंगे, हमको यूएस डॉलर में ट्रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि यूएस डॉलर इतना महंगा चल रहा है और ज़्यादा ही इतरा रहा है, तो हम क्यों करें भाई डॉलर में, हमारा तो बहुत नुकसान हो रहा है ना डॉलर के चक्कर में। तो हम यहाँ पे हमने आरबीआई ने बोला कि रुपी रूबल में ही आप ट्रेड कर लो और उसके लिए ये स्पेशल अरेंजमेंट निकाला वोस्ट्रो अकाउंट का। अब इस वोस्ट्रो अकाउंट में क्या होगा कि जैसे मान लो इंडिया और रशिया को कुछ ट्रेड करना है, रशिया को इंडिया से कुछ खरीदना है, तो रशिया के पास जो सरप्लस मनी होगी सरप्लस रुपी होंगे, ठीक है, जो इसने कमाए हैं over the course of time, उसको यूज करके यहाँ पे वोस्त्रो अकाउंट, यानी कि इंडिया में एक अकाउंट होगा, इंडिया के बैंक में एक अकाउंट होगा, वहां पे ये अकाउंट होल्ड कौन करेगा, रशिया की गवर्नमेंट करेगी, लेकिन ये अकाउंट होगा कहाँ, इंडिया की बैंक में। अब रशिया क्या करेगी, अपने रुपी को इसमें ट्रांसफर करके यहाँ पे इंडिया के साथ ट्रेड करेगी। तो बेसिकली रशिया और इंडिया रूबल और रुपी में ट्रेड कर पाएंगे। और हम इस तरह के अरेंजमेंट्स को और बढ़ावा दे रहे हैं सो that ये जो डॉलर का पूरा यहाँ पे डोमिनेटिंग रोल चल रहा है ना, उसको हम कर्व कर सकें। अब आपको पता है डॉलर क्यों यहाँ पे इतना उछाल देख रहा है, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस की हुई है। अब हम आते हैं सीधे आर्टिकल के ऊपर। तो बेसिकली यहाँ पे बताया हुआ है कि देखो हम जो है, इंडिया जो है अब इस चीज़ में आगे बढ़ रहा है कि हमको दूसरी करेंसीज के साथ आगे नहीं बढ़ना है, हमको तो अपनी करेंसी को आगे बढ़ाना है। तो जो हेजिमनिक रोल जो है यूएस डॉलर का, वो हम कम करना चाह रहे हैं। और ऐसा पहले भी हो चुका है, कॉलोनियल टाइम्स में भी हमारी जो डॉलर, हमारी जो रुपी था वो यू, यूके के पाउंड पे डिपेंड करता था, क्योंकि उस टाइम पे हमारी जो कॉलोनी थी, वो हमारा जो कॉलोनियल स्टेट था, यानी कि जो हमारा लीडर था, मतलब ऐसे बोल सकते हो जिसके हम स्लेव थे, वो था यूके, इंग्लैंड था, ठीक है, और इसीलिए हम डिपेंडेंट थे उनकी करेंसी पे। आज जो है पोस्ट वॉर पीरियड है, लेकिन नियो कॉलोनियलिज्म आ गया है। नियो कॉलोनियलिज्म क्या है कि यहाँ पे नई तरीके से कॉलोनियलिज्म हो रहा है, कैसे, करेंसी के थ्रू। यहाँ पे यूएस डॉलर ने अपना पूरा डोमिनेंस फैला लिया और सब जगह सभी कंट्रीज जो है यूएस डॉलर पे आज की डेट में डिपेंड करती है। और आज की डेट में जो इतना उछाल आया हुआ, इतना गड़बड़ी मची हुई है करेंसी मार्केट में, वो क्यों हो रहा है, क्योंकि because of Russia Ukraine war. Okay, तो अब प्रेजेंट सिनेरियो क्या है, प्रेजेंट सिनेरियो ये है कि इंडिया जो है एक्टिवली इंटरेस्टेड है रुपी में ट्रेड करने के लिए, और इसका ऑप्शन हमने रशिया को दिया है और हमने तो बोला है जिसको करना है आके हमसे रुपी में ट्रेड कर लो, ठीक है, हमने किसी को नहीं रोका है। और रशिया यहाँ पे सबसे आगे पहला पहला क्यों आया दौड़े दौड़े, क्योंकि रशिया के ऊपर लगे सैंक्शन। रशिया को अगर ट्रेड करना है तो उसको उसी करेंसी में ट्रेड करना पड़ेगा, डॉलर में तो ये ट्रेड कर नहीं सकते, तो इसीलिए रशिया ने बोला ठीक है हम करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे पेमेंट जो है रशिया के साथ वो हम सेटल करेंगे, एस फोर हंड्रेड को लेकर, ऑयल को लेकर, मिनरल फ्यूल्स को लेकर, इन सबको लेकर हम ये पेमेंट सेटल करेंगे किसके थ्रू, वोस्त्रो अकाउंट्स के थ्रू। अब ये वोस्त्रो अकाउंट्स क्या है, इसकी लिंक मैं ऊपर डाल दूंगी, जिन लोगों ने भी ये लेक्चर मिस किया है वो जरूर जाके इसको अटेंड कर लेना, ओके। तो ये वोस्त्रो अकाउंट के थ्रू हम इसको पूरा अटेंड करने वाले हैं इस पूरे रुपी रूबल एग्रीमेंट को। और ऐसा नहीं है कि पहले हम यहाँ पे जो ट्रेडिंग है वो अपनी करेंसी में नहीं कर सकते थे, हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है वो ये बोलता है कि आप कर सकते हो, लेकिन अब जो है इसके लिए स्पेशल अरेंजमेंट बनाया गया है ये वोस्त्रो अकाउंट के थ्रू। अब इसके एडवांटेजेस क्या होंगे, देखो पहला एडवांटेज तो ये कि आप यहाँ पे जो भी डॉलर में, देखो अभी डॉलर इतना वॉलेटाइल चल रहा है, डॉलर कभी ऊपर डॉलर कभी नीचे, तो ये वॉलेटाइल है, लेकिन सबसे ज़्यादा मानी हुई करेंसी, हार्ड करेंसी है, ठीक है, हार्ड करेंसी है, तो इसका आप इसके ट्रांजैक्शंस को अवॉइड कर सकते हो और अपने रुपी को बचा सकते हो। यहाँ पे देखो आज की डेट में अस्सी रुपये का एक डॉलर है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक डॉलर में अगर ट्रेड करना है, मान लो एक डॉलर का कुछ खरीदना है, तो आपको उसके लिए एट्टी रुपीज़ देने पड़ेंगे, ठीक है। अब हो सकता है रूबल में वो वही चीज़ मान लो सिक्सटी रुपीज़ की है, तो सिक्सटी रुपीज़ लेके रूबल में ट्रेड करो ना, इससे तो डॉलर में क्यों ट्रेड करना, ठीक है।
दूसरी चीज़ ये है कि हमारे इकोनॉमी को भी पूरा थरथरा रखा है इस यूएस डॉलर ने, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे देश से फॉरेन इन्वेस्टर्स जाते जा रहे हैं, ओके। इसके अलावा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कम होते जा रहा है। अब ऐसे में हमको अगर ऑयल खरीदना है रशिया से तो हम रूबल में करें, रूबल डिप्रिशिएटेड है तो हमारे करेंसी के सामने फिर भी ठीक ठाक है रूबल, ओके। तो यहाँ पे हमारा कॉस्ट सेविंग भी होगी, हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी बच जाएगा, हमारा ट्रांसपोर्ट टाइम भी बच जाएगा, और साथ में हमने कई सारे मल्टी मॉडल रूट्स निकाल लिए हैं। कल ही बात करी थी international north south transport corridor की, इसके थ्रू हम रशिया के साथ ट्रेड भी कर पाएंगे। तो सैंक्शंस भले ही लगे हुए हैं लेकिन हमको तो सस्ते में ऑयल मिल रहा है, तो क्या दिक्कत है, चलो लेने दो, ठीक है। तो रशिया के साथ जो सैंक्शन अभी लगे हुए हैं, रशिया की भी इकोनॉमी बहुत गिर रही है, इन्फ्लेशन बहुत है, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, वहाँ पे जो भी वेस्टर्न जो यहाँ पे कंपनीज थी वो सारी कंपनीज छोड़ छोड़ के जा रही हैं रशिया को, इसीलिए लोग अनएम्प्लॉयड भी हो गए। अब ऐसे में उनको भी पैसे की ज़रूरत है, तो वो जो गुड्स यहाँ पे एक्सपोर्ट कर सकते हैं वो करना चाहते हैं, और इसीलिए इंडिया के इस अरेंजमेंट में वो साथ देना चाह रहे हैं। अभी देखो क्या है कि इंडिया के पास ट्रेड डेफिसिट है, मतलब रशिया और इंडिया में जो ट्रेड होता है उसमें इंडिया जो है वो इंपोर्ट ज़्यादा करता है, एक्सपोर्ट कम करता है। तो ऐसे में इंडिया पैसे भी तो देता है रशिया को, तो यहाँ पे रशिया के पास जो सरप्लस हो गया है ना उसको यहाँ पे रशिया वोस्त्रो अकाउंट के थ्रू यहाँ पे यूज़ कर सकता है इंडिया और रशिया के ट्रेड के बीच में। और सेम हम इंडिया भी कर सकते हैं, इंडिया अपने फार्मास्यूटिकल्स हो गए, इलेक्ट्रिक मशीनरी हो गई, जिस जिसकी चीज़ की अभी रशिया को ज़रूरत है वो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है, इस पूरे अरेंजमेंट के थ्रू। तो दोनों तरफ से फायदा है, सस्ते में इंपोर्ट भी हो रहा है और उसके बाद अच्छा खासा एक्सपोर्ट भी हो रहा है और यूएस डॉलर का नाटक भी नहीं है बीच में। लेकिन कुछ हर्डल्स भी हैं। पहला हर्डल तो ये है कि फिर एग्रीड एक्सचेंज रेट क्या होगा हम दोनों के बीच में, क्योंकि देखो हर करेंसी का एक्सचेंज रेट जो है ना वो डॉलर के बेसिस पे डिसाइड होता है। अब हमको चाहिए कि रुपी और रूबल इसके बीच में करेंसी एक्सचेंज रेट क्या हो, तो डिसाइड कैसे होगा, क्या बोलेंगे कि एक रूबल कितने रुपए में आएगा, ठीक है, यानी कि एक रुपए में कितने रूबल आएंगे, ये सब कैसे डिसाइड होगा। तो एक्सचेंज रेट का एक तो इशू है। दूसरा इशू ये है कि प्राइवेट पार्टीज जो हैं, कंपनीज है, बैंक्स हैं, वो क्या मानेंगे कि हम डॉलर में ना करके रुपी और रूबल में ट्रेड कर लें और उनके बैंक में हम जमा करते रहें, ये मानेंगे? तो बिल्कुल मानना चाहिए, क्योंकि अभी देखो अभी सबसे अच्छे जो टर्म्स हैं, अभी सबसे अच्छा जो फ़ायदा हमको हो सकता है वो इसी से हो सकता है। दूसरी चीज़ अभी देखो एक तीसरा चैलेंज वो है कि यूएस का रश इसके ऊपर रिएक्शन क्या है। यूएस तो बिल्कुल रशिया को अपना दुश्मन मान रहा है और अगर हम उसी के दुश्मन के साथ ट्रेड करेंगे तो यूएस हमारे ऊपर भी कुछ ना कुछ एक्शन ले सकता है, तो एक चीज़ ये भी है। लेकिन यहाँ पे एक तरह का बैकडोर सपोर्ट यहाँ पे माना जा रहा है कि इंडिया रशिया को बैकडोर सपोर्ट दे रहा है, लेकिन देखो असली बात तो ये है कि इंडिया को तीस परसेंट कम रेट्स पे क्रूड ऑयल वगैरह मिल रहा है, तो क्यों ना खरीदें भाई। और हम क्या करते हैं कि यहाँ से रशिया से क्रूड ऑयल खरीदते हैं सस्ते में, तीस परसेंट कम में, गुजरात भेजते हैं रिलायंस की फैक्ट्री में, रिफाइनरी में, और इसी को एक्सपोर्ट करते हैं कहाँ पे, यूएस वगैरह में, और वो भी कि, किस पे, ज़्यादा दामों पे। तो हमारी तो इकोनॉमी बढ़िया चल रही है, हमने लगभग डेढ़ बिलियन डॉलर पर दिन पे हम कमा रहे हैं। तो इसमें एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट ये है कि अगर हम रुपी को यहाँ पे ट्रेडिंग अगर रुपी में करते हैं तो हमारा रुपी भी धीरे धीरे स्टेबल होने लगेगा, बायलैटरल ट्रेड भी हमारा बढ़ जाएगा। और ऐसा पहली बार नहीं कर रहे हैं, हम पहले भी कर चुके हैं। हाँ, इसमें कुछ चीज़ों को ध्यान देने की ज़रूरत है, जैसे कि स्टेट ट्रेडिंग जो हम करेंगे, उसमें कैसे कैसा पार्टिसिपेशन होगा सबका, उसके अलावा एक्सचेंज रेट क्या होंगे, उसके साथ जो ऑफर्स दिए गए हैं कंट्रीज के द्वारा उसमें क्या होगा, ट्रेड सरप्लस किसका, ट्रेड डेफिसिट किसका, ये सब चीज़ों पे अभी डिसीजन होना बाकी है। लेकिन यहाँ पे इंडिया और सोवियत यूनियन का पहले भी एग्रीमेंट हो चुका है इस तरह के ट्रेडिंग करने का, और हमने पहले किया भी है ये आर आर ट्रेड, ठीक है, आर आर ट्रेड मतलब रुपी रूबल ट्रेड, ये हमने किया भी है और इससे हम दोनों ट्रेड पार्टनर्स का भला ही होना है और जो करेंसी हिरार्की है उसको हम तोड़ पाएंगे, जो अभी डॉलर सबसे ऊपर चल रहा है उसको हम यहाँ पे तोड़ पाएंगे कि हाँ भाई हमको तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये था पूरा आर्टिकल, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट था, आई होप आपको समझ में आया हो। तो दैट वाज ऑल। आज का मेन्स क्वेश्चन देख लो, Analyze the advantages and disadvantages of using mother tongue for higher education in India. Write this in 150 words. और एक और चीज़ बता दूं कि जब 150 वर्ड्स में बोला है तो 7 मिनट में आपका ये क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाना चाहिए, आंसर जो है कंप्लीट हो जाना चाहिए। ओके, तो 150 वर्ड्स में इसके आंसर्स लिख के मुझे Telegram पे भेजो, I will be reviewing it, review each others answers also, और कल बताऊंगी कि किसका आंसर बेस्ट है। That was all for today, thank you for watching, have a very good day. अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। That was all. Thank you for watching and have a very good day.